तो इस क्वेश्चन में क्या P and Q together can complete a work in 105 days ठीक है तो 105 दिन में क्या करते हैं? पी क्यू मिलके काम करते हैं। Q and R together can complete the same work in 90 days Q R मिलके क्या करते हैं? उसी काम को 90 दिन में करते हैं। P and R together can complete the same work in 126 days और जो पी और आर है, वो मिलके क्या करते हैं? उसी काम को 126 डेज़ में करते हैं। In how many days P Q R together can complete the same work तो बताना क्या है कि तीनों मिलके उसी काम को कितने समय में एक साथ कर लेंगे, आपको ये कैलकुलेट करना है। देखिए, बड़ा सिंपल है। P प्लस Q क्या करते हैं? मिलके उस काम को क्या कर, कितने दिन में करते हैं? उस काम को 105 दिन में करते हैं। इसी प्रकार से क्या है? Q और R मिलके उस काम को कितने दिन में करते हैं? Q प्लस R मिलके उस काम को कितने दिन में करते हैं? 90 डेज़ में करते हैं। ठीक है? कितने डेज़ में? 90 डेज़ में करते हैं। इसी प्रकार से क्या है? P और R मिलके क्या करते हैं उसको? 126 डेज़ में करते हैं। P प्लस R मिलके क्या करते हैं उस काम को? 126 डेज़ में करते हैं। ठीक है तो सबसे पहले क्या करिए, इनका लीजिए एलसीएम। ठीक है तो 105, 105, 90 और 126 का एलसीएम क्या आएगा वो निकाल लीजिए। ठीक है तो देखिए सबसे पहले किससे आएगा ये 105 और ये कितना आएगा आपका 45 और ये कितना आएगा सिक्स जा थ्री जा। ठीक है, अब किससे आएगा आपका थ्री से करके देखिए, थ्री थ्री जा नाइन और वन कैरी फाइव जा और थ्री वन जा और फाइव जा, इसके बाद थ्री वन टू जा और वन जा, इसी प्रकार से थ्री फाइव जा और सेवन जा। ठीक है, और आपका थर्टी फाइव यहीं पे रहेगा। इसी प्रकार से अब किससे आएगा, ये आएगा फाइव से, तो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव वन जा और सेवन जा। ठीक है, और सेवन वन जा। ठीक है, तो आपका एलसीएम कितना आएगा निकाल लीजिए। ठीक है, तो ये कितना हो गया आपका नाइन, नाइन और फाइव टू जा कितना होता है टेन। ठीक है, तो टेन इंटू नाइन कितना होगा नाइन्टी। ठीक है, नाइन्टी होगा और नाइन्टी में क्या होगा इंटू सेवन करेंगे तो नाइन सेवन जा कितना होता है सिक्सटी थ्री। तो जो एलसीएम आएगा ना वो कितना आएगा आपका सिक्स हंड्रेड थर्टी आएगा। मीन्स कि टोटल वर्क कितना है आपका सिक्स हंड्रेड थर्टी है। ठीक है, इसको करिए क्या डिवाइड करिए, तो देखिए वन जीरो फाइव से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, देखिए सबसे पहले क्या P प्लस Q है। ठीक है, तो सिक्स हंड्रेड थर्टी है ना, हाँ six hundred thirty divided by करिएगा वन जीरो फाइव करिए। ठीक है, तो कितने टाइम से आएगा ये, ये आएगा सिक्स टाइम में आएगा। ठीक है, तो सिक्स यूनिट क्या करती है ये दोनों एक साथ मिलके काम करते हैं। इसी प्रकार से क्या है Q प्लस R, ठीक है, Q प्लस R क्या करते थे मिलके नाइन्टी डेज में काम करते थे। सो सिक्सटी थ्री अपॉन करिए क्या नाइन्टी, ठीक है, नाइन्टी करेंगे तो कितना आएगा, तो जीरो से जीरो कैंसिल और सेवन, तो सेवन यूनिट क्या करेंगे ये मिलके एक दिन में काम करेंगे कौन, Q प्लस आर। अब बचा क्या, P प्लस आर बचा, ठीक है, तो क्या बचा, P प्लस आर बचा, ठीक है। ये क्या करेंगे, सिक्स थर्टी अपॉन करिए क्या, वन ट्वेंटी सिक्स करिए, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो कितना जाएगा ये, ये आएगा आपका टू टाइम्स, ठीक है, मीन्स कि कितना होगा, टू सिक्स जा थ्री जा, ठीक है, और ये आपका टू जा, सॉरी थ्री जा, क्या आएगा थ्री जा, और ये क्या आएगा आपका वन जा और फाइव जा, इसके बाद आपका वन जा और ये क्या आपको फाइव जा, ठीक है, तो फाइव सिक्स जा कितना होगा थर्टी, तो ये मिलके क्या करेंगे फाइव यूनिट काम करेंगे, ठीक है, मिलके। अब एक चीज़ देखिए, इन टोटल का यूनिट करेंगे तो कितना होगा, पाँच और सात कितना हो गया बारह, बारह और अठारह, तो कितना अठारह यूनिट आ गया, ठीक है। अठारह यूनिट क्या करते हैं, मिलके काम करते हैं, ठीक है। कौन, अब इनको भी ऐड करना पड़ेगा, तो देखिए दो P हैं, दो Q हैं, दो R हैं, ठीक है। तो क्या करना पड़ेगा, P plus Q plus R, ठीक है, इनका किया टू इक्वल टू कितना अठारह यूनिट, यही है ना, कितना अठारह यूनिट है, ठीक है। तो P plus Q plus R, आपसे क्वेश्चन यही पूछ रहा था, तो एक दिन में कितना यूनिट करते होंगे, ये करते होंगे नाइन यूनिट काम करते होंगे, कितना यूनिट, नाइन यूनिट काम करते हैं, करते हैं। और टोटल वर्क कितना है आपका, टोटल वर्क कितना है, सिक्स थर्टी है, ठीक है। तो सिक्स थर्टी है तो कुछ नहीं करना आपको, सिक्स थर्टी अपॉन करिए क्या, नाइन करिए, तो ये कितने टाइम्स में आएगा, ये आएगा सेवेंटी डेज, मीन्स कि सेवेंटी डेज लगेंगे उन तीनों को उस काम को कंप्लीट करने में। ओके दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, सेवेंटी डेज क्या होगा, इस क्वेश्चन का आंसर होगा। ओके दोस्तों, मैंने प्रोसीजर बताया है, एक बार आपको देख लीजिएगा, आपको ईजिली इसको सॉल्व कर लेंगे। ओके दोस्तों, मेथड याद रखिएगा इसकी। ओके दोस्तों।